PCS current news programme में आपका स्वागत है। PCS current news में चर्चा का विषय है, IMF के मुख्य अर्थशास्त्रियों के साथ लगेगी Gita Gopinath की तस्वीर। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी IMF पहली महिला मुख्य अर्थशास्त्री रह चुकी Gita Gopinath की तस्वीर अपने पूर्व मुख्य अर्थशास्त्रियों की तस्वीर के साथ लगाएगा। यह दर्जा प्राप्त करने वाली वह पहली महिला और दूसरी भारतीय हैं। यह सम्मान प्राप्त करने वाले पहले भारतीय रघुराम राजन थे। रघुराम राजन 2003 और 2006 के बीच IMF के मुख्य अर्थशास्त्री और अनुसंधान निदेशक थे। Gita Gopinath को अक्टूबर 2018 को IMF का मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किया गया था। बाद में उन्हें IMF के पहले उप प्रबंधक निदेशक के रूप में पदोन्नत किया गया था। उन्हें अंतर्राष्ट्रीय वित्त और इकोनॉमिक्स संबंधी शोध के लिए भी जाना जाता है। साल 2019 में उन्हें प्रवासी भारतीय सम्मान दिया गया था। गौरतलब है कि इनका जन्म 8 दिसंबर 1971 को कोलकाता में हुआ था। बात कर लेते हैं IMF यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बारे में। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की कल्पना जुलाई 1944 में संयुक्त राज्य के न्यू हैम्पशायर में संयुक्त राष्ट्र के ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में की गई थी। वह अपने सभी 190 सदस्य देशों के लिए सतत विकास और समृद्धि प्राप्त करने के लिए काम करता है। इसके उद्देश्य है वैश्विक मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देना, वित्तीय स्थिरता सुनिश्चित करना, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और सतत आर्थिक विकास को प्रोत्साहन देना तथा दुनिया भर में गरीबी को कम करना।
प्रिय Viewers, हमारे Drishti PCS चैनल पर विभिन्न PCS एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए एक current affair based daily PCS GK शुरू किया गया है। यह प्रोग्राम मंडे टू सैटरडे दोपहर 12 बजे प्रसारित किया जाता है।